Welcome to Mahendra's live classes. Good morning to all. सारे स्टूडेंट जुड़ चुके हैं। Okay, very good. Good morning Uday ji, good morning Brajesh and good morning to all. Good morning, good morning. चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। कल हमने जो पढ़ा सिंपल इंटरेस्ट, देखिए सिंपल इंटरेस्ट हमने आपको पहले ही आपको बताया था compound interest होता क्या है और सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सिंपल इंटरेस्ट में डिफरेंस देते हैं। हमने बताया था कि compound interest जिसको हिंदी में बोलते हैं चक्रवृद्धि ब्याज, क्या बोलते हैं? चक्रवृद्धि ब्याज। compound interest एक ऐसा इंटरेस्ट होता है, compound interest एक ऐसा इंटरेस्ट होता है जिसमें इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट मिलता है। सभी लोगों को गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। चलिए आज का सेशन स्टार्ट जब करते हैं तो पहले पूरा का पूरा हम आपका सीआई का कॉन्सेप्ट क्लियर कर देते हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चंस लगाने के तरीके बताते हैं। ठीक है, देखिए अगर हम compound interest की बात करते हैं तो सबसे पहली चीज compound interest होता क्या है, ध्यान से समझिएगा। compound interest एक ऐसा इंटरेस्ट होता है जिसमें इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट मिलता है। मतलब सिंपल सा चीज कह सकते हैं, ब्याज के ऊपर अगर ब्याज मिलता है तो वो बोला जाता है चक्रवृद्धि ब्याज। और कुछ पॉइंट्स आपको हम कंफर्म कर देते हैं compound interest के। जैसे कभी-कभी आपसे कहा जाता है कि compound interest एनुअली निकालो, वार्षिक, एनुअली, हाफ ईयरली, क्वार्टरली, वार्षिक, अर्धवार्षिक एंड क्वार्टरली की अगर बात करता है। देखिए जब कभी भी एनुअली होगा तो आप कोई भी चेंजेस मत करिएगा, लेकिन अगर हाफ ईयरली बोले, समझिएगा, अगर कभी भी हाफ ईयरली बोलता है तो सिंपल सा चीज है, आप रेट को आधा कर देंगे और रेट को आधा करेंगे तो इसका मतलब टाइम को जस्ट डबल कर देंगे। क्वार्टरली बोलेगा तो सिंपल सा चीज आप क्या कर देंगे, रेट को फोर से डिवाइड कर देंगे और टाइम को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, मंथली बोलेगा तो सिंपल सा चीज, Abhinav Sharma ji good morning, good morning to all. तो अगर सिंपल सा चीज अगर क्वार्टरली बोलेगा, फिर मंथली अगर बोलता है तो मंथली बोलने के लिए आप क्या कर दोगे, रेट को 12 से डिवाइड और टाइम को 12 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब देखिए compound interest निकालने के लिए आपको लाइन मेथड, परसेंटेज मेथड, ठीक है, बहुत सारे मेथड मिलते हैं, लेकिन सिंपल सा चीज है, आपको एक कॉन्सेप्ट सीखना है और उन्हीं के ऊपर सारे क्वेश्चंस लगाने के प्रयास करेंगे जैसे आपको समझ में आए। देखिए अब मैं आपको थोड़ा सा ट्रेडिशनल मेथड सारे आपको बता देता हूं, क्योंकि क्वेश्चन का स्टैंडर्ड कभी भी आपका अगर ज्यादा होगा तो आपकी ट्रिक अगर फेल होती तो तुरंत आप बेसिक मेथड का यूज करके क्वेश्चंस आप लगा सकते हो।
देखिए, अब सबसे पहली चीज अगर हम स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करने से पहले अगर हम बताते हैं, देखिए अगर कभी भी अमाउंट निकालना है तो अमाउंट इक्वल टू होता है principal plus compound interest. Amount equal to क्या होता है? प्रिंसिपल प्लस compound interest होता है। अब रही बात compound interest, जिसको बोलते हैं चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। अगर इसका ये बेसिक फॉर्मूले हैं, इनको पता होना चाहिए। तो अगर एक फॉर्मूला पढ़ा होगा A equal to P, may be आप लोगों को पता भी होगा, one plus R by hundred की whole power N, where P is a principal, R equal to rate of interest and N equal to number of years. P principal होता है, आर रेट होता है और एन आपका नंबर ऑफ ईयर्स होता है। तो अगर आप बेसिक तरीके से सीआई का फॉर्मूला लगाएँ तो compound interest equal to amount minus क्या होता है? प्रिंसिपल। देखो मैं आपको पूरा बेसिक से लेकर शॉर्ट ट्रिक तक पूरा बताऊँगा, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि सिंपल सा चीज अगर आप क्लास में जुड़ो, जुड़े हैं तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए, मैथ आनी चाहिए। जब आपको मैथ समझ में आएगी तो ऑटोमेटिक ट्रिक भी समझ में आएगी कैसे आपको लगाना है। तो अगर compound interest इक्वल टू निकालते हैं तो compound interest equal to amount minus principal होता है। तो आपने अमाउंट को लिखा पी ब्रैकेट में वन प्लस आर बाई हंड्रेड की होल पावर एन माइनस का पी हो गया। ओके, इसमें से पी आप कॉमन ले लीजिए तो ये आप हो जाएगा one plus R by hundred की होल पावर एन माइनस का वन। ये आपका बेसिक फॉर्मूला सी आई निकालने का हुआ। अब रही बात कि अगर क्वेश्चंस आप लगा रहे हो, ओके, अगर आप क्वेश्चंस लगा रहे हो तो देखो कभी-कभी आपसे बोलेगा कि दो साल का सीआई निकालो, तीन साल का सीआई निकालो, चार साल का सीआई आप निकालोगे। लेकिन अगर कभी भी आपसे बोला जाए कि ढाई साल का निकालो, सवा तीन साल का निकालो, सवा चार साल का निकालो, सवा पांच साल का निकालो, तब आपको दिक्कत आएगी। तो अगर कभी भी मिक्स फ्रैक्शन के केस में हो तो आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो, A equal to P bracket में one plus R by hundred की whole power x next bracket में one plus R by hundred into Y by Z, ये आप लगाएँगे। ठीक है, जब आपका मिक्स फ्रैक्शन। अब यहाँ एक्स क्या है और वाई बाई जेड क्या है ये आपको समझना है। एक्स क्या है, जैसे अगर आपसे कहा ढाई साल का निकालना तो जो कंप्लीट वैल्यू होगी वो एक्स होगी, जो फ्रैक्शनल वैल्यू होगी वो वाई बाई जेड होगी। जो कंप्लीट वैल्यू होगी वो एक्स होगी, जो फ्रैक्शनल वैल्यू होगी वो आपकी वाई बाई जेड। जैसे यहाँ पर एक्स की वैल्यू दो होगी और वाई बाई जेड की वैल्यू वन बाई टू होगी। इसका यूज हम आपको दिखाएँगे कि कैसा यूज होता है। बाय डिफॉल्ट जब शॉर्ट ट्रिक बताएँगे तो उन पे आपको बैलेंस करके भी हम दिखाएँगे कि कैसे होता है। मैथ लगाने का सबसे मेन पॉइंट होता है कि आप खुद में सेटिस्फाइड हो। आपको किसी ने बता दिया कि इसकी ये ट्रिक होती हो जाएगा, एग्जाम में लगाना बैठे सिंपल सा चीज का क्वेश्चन का थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो गया, अब आपके दिमाग में आ रहा है कि सर ये सर ने बताया था ये डाटा होना चाहिए, ये डाटा हुआ तो ये आंसर, अब वो डाटा ही डिफरेंट आ गया, अब क्या करोगे?
सिंपल सा चीज है, तब आपको वही चीज याद। और एक चीज हमेशा याद रखना कि आपको ट्रेडिशनल मैथ जरूर आनी चाहिए, बेसिक से आना चाहिए सारी चीजें। अगर ये सारी चीजें आपको आती हैं, शॉर्ट ट्रिक ऑटोमेटिक आपसे जनरेट होती है और समझ में भी आती हैं। लेकिन अगर आप सोचो कि सारी short trick short trick short trick लगाते रहो तो एग्जाम में भूल जाओगे कौन किसकी ट्रिक होती, ये आपको समझ में ही नहीं आएगा। क्वेश्चन का पैटर्न बदला, आप फिर कहोगे सर ये हमें समझ में नहीं आया। तो इसलिए बेसिक स्ट्रांग होगा तब आपको ट्रिक भी समझ में आएंगी, क्योंकि जितनी भी ट्रिक निकलती हैं उन्हीं के कुछ पॉइंट को साइलेंट करके फाइनल स्टेप दिए जाते हैं। ये आपको धीमे धीमे समझ में आएगा जब आपकी मैथ अच्छी होगी। ओके, अब रही बात कि अगर ये तो हो गया आपका बेसिक, आपका compound interest और अमाउंट निकालने का, इसका यूज हम बताएंगे। जैसे कभी भी आपसे कहा जाए, ये तो आपने नोट कर लिया होगा, A equal to B bracket में one plus R by hundred की whole power x, next bracket में one plus R by hundred into Y by Z. जैसे अगर आपसे एक पार्ट ये भी क्वेश्चन में अक्सर पूछा जाता है, जैसे आपसे ये कहा जाए difference between C I and S I for two years, अगर कभी भी दो साल के सीआई और एसआई के डिफरेंस की बात होती है, किसकी बात होती है, दो साल के सीआई और एसआई के डिफरेंस की बात होती है, तो डिफरेंस इक्वल टू होता है principal into R by hundred की होल पावर टू, और नेक्स्ट ब्रैकेट में होता है R by hundred plus three, sorry sorry दो साल का निकालना है तो दो साल के लिए बस इतना ही लिखाना होगा, difference equal to principal into R by hundred की होल पावर। डी आपका डिफरेंस है, पी आपका प्रिंसिपल है, आर आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है पर एनम एनुअली के केस में। अब रही बात कि अगर इसी क्वेश्चंस में आपको रेट निकालने के लिए पूछे, क्या पूछे, रेट निकालने के लिए, तो आप इसको सॉल्व करो तो D by P equal to हो जाएगा आर बाई हंड्रेड की होल पावर टू, तो R by hundred equal to हो जाएगा रूट डी बाई पी, तो आर इक्वल टू आपका आ जाएगा root D by P into hundred हो जाएगा। ये आपका रेट निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा। अभिनव शर्मा जी प्लीज समझिएगा, ये हमने एक पॉइंट आपको बताया, जब कभी भी आपसे बोला जाए कि दो साल के सीआई और दो साल के एसआई के बीच में डिफरेंस की बात चल रही हो, तो आपका दो साल का सीआई और दो साल के एसआई के बीच में अगर चलेगा तो आप फॉर्मूला लगाएंगे difference equal to principal into R by hundred की होल पावर टू इंटू, उसके बाद अगर आपको रेट निकालना है तो आप इस फॉर्मूले का भी यूज करेंगे। हम आपको परसेंटेज रेशियो सब बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस, क्योंकि क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट हम आपके क्लियर कर दें, क्योंकि ये सारी चीजें क्वेश्चंस लगाने में आपको जरूरत पड़ेंगी।
ओके, लेकिन अगर आगे चलते हैं, इसी का अगर तीन साल का दिया गया हो, इसी का अगर आपके पास तीन साल, तीन साल से ज्यादा का आपका फॉर्मूला नहीं, सिंपल सा चीज आप परसेंटेज मेथड से या लाइन मेथड से लगाओगे। एग्जाम में चार साल से ज्यादा आपसे पूछा नहीं जाता है, फॉर्मूला तीन ही साल तक आपको मिलेगा। लेकिन क्वेश्चन अगर चार साल का बनता है तो मेंस में बनेगा और सिंपल सा चीज है, आपको लाइन मेथड या परसेंटेज से बताएँगे, फॉर्मूला नहीं। ओके, तो ये हो गया आपका रेट निकालने का फॉर्मूला और डिफरेंस निकालना। अब आगे चलते हैं तीन साल के लिए सीआई और एसआई के डिफरेंस के बीच। ये डिफरेंस लिखा है। उसके बाद अगर आपका तीन साल का दिया गया difference between CI and SI for three years, अगर ये तीन साल के लिए बात हो, कितने साल के लिए बात हो, तीन साल के लिए अगर बात हो, तो आपका यही फॉर्मूला लगेगा, difference equal to principal into R by hundred की होल पावर टू, तो वही रहेगा। आगे बढ़ जाएगा R by hundred plus three बढ़ जाएगा। ये आपका तीन साल के लिए सीआई और एसआई के डिफरेंस का फॉर्मूला लगेगा। मतलब difference equal to principal into R by hundred की होल पावर टू इंटू क्या हो जाएगा, आर बाई हंड्रेड प्लस क्या हो जाएगा थ्री। ये तीन साल के लिए अप्लीकेबल होगा। ओके, अब हमने आपको बताया एनुअली होगा तो आप कोई भी चेंजेस नहीं कर लेंगे, हाफ ईयरली होगा तो आप रेट को टू से डिवाइड करोगे और सिंपल सा चीज को और टाइम को टू से मल्टीप्लाई कर दोगे, जिससे डिवाइड करते हैं उसी से टाइम को मल्टीप्लाई। क्वार्टरली बोलेगा तो सिंपल सा चीज आप रेट को क्या कर दोगे, चार से डिवाइड और टाइम को चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, अब रही बात की हम आपको सीआई कैलकुलेट करने के तरीके बता देते हैं कि सीआई कैलकुलेट कैसे किया जाता है। नोट कर लिया होगा difference between CI and SI for three years के लिए difference equal to principal into R by hundred की whole power two, next bracket में R by hundred plus three हो जाएगा। ओके, चलते हैं आगे। जैसे अगर आपको कैलकुलेट करना है, मैं आपको सिंपल सा चीज दो मेथड तो आपको बताऊँगा सीआई, हो सकेगा तो तीन मेथड भी आपको बता दूँगा, आपको समझ में आए, हो सकेगा तो चार मेथड भी बता दूँगा कि कैसे आपको निकालना है सीआई। देखिए, अगर आपके पास प्रिंसिपल दिया गया है दस हजार, प्रिंसिपल कितना दिया गया है दस हजार, प्रिंसिपल आपके पास कितना है दस हजार है, रेट आपके पास दस परसेंट है, टाइम आपके साथ दो साल है और आपको सीआई कैलकुलेट करना है। ठीक है, सबसे पहली चीज, अगर आपके पास एक इंटीजर है, एक कंप्लीट नंबर है, तो आपको एक कोडेड मेथड भी आपको हम बता देते हैं कि आप कोड से भी निकाल सकते हो। दो साल के लिए सीआई का कोड होता है टू और वन, क्या होता है? टू और वन। अगर दो साल का सीआई निकालना है तो कोड आपका होगा टू वन। अब देखिए प्रिंसिपल आपके पास दस हजार है, रेट आपका दस परसेंट है, टाइम आपका टू ईयर्स है, तो टाइम अगर आपके पास टू ईयर्स दिया गया है तो सिंपल सा चीज, टाइम अगर दो साल दिया गया है तो आपका दो साल का जो कोड होगा वो टू वन, अगर दो साल का कोड आपका टू वन होगा, ठीक, टाइम दो साल। अब रही बात दस परसेंट का मतलब होता है वन बाई टेन, दस परसेंट का मतलब क्या होता है वन बाई, अगर आप दस हजार का वन बाई टेन निकालोगे तो एक जीरो कम हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका एक हजार आ जाएगा। और उसके बाद अगर इस एक हजार का फिर से वन बाई टेन निकालोगे तो सौ आ जाएगा, इसलिए दो साल का जो सी आई हो जाएगा वो आपका इक्कीस सौ हो जाएगा। ठीक, अगर आपका दो साल का परसेंटेज मेथड से निकालना है, नहीं एक ही मेथड सफिशिएंट है, मतलब दो मेथड सफिशिएंट है, ठीक है। अगर आपको लाइन के मेथड के थ्रू निकालना है तो लाइन मेथड के लिए प्रिंसिपल आप दस हजार लिखो, प्रिंसिपल आप कितना लिखोगे, दस हजार लिखो। प्रिंसिपल अगर आपने दस हजार लिखा तो ये हो गया फर्स्ट, ये हो गया सेकंड। अब रही बात दस हजार है तो आपको पहले साल में केवल दस हजार पे देना पड़ेगा, लेकिन अगले साल क्योंकि सीआई पढ़ रहे हो तो आपको पता है कि ब्याज के ऊपर भी ब्याज दिया जाता है, तो अगर आप दस हजार, सभी लोग आप जुड़े हुए हैं तो रिप्लाई करिए यस सर, समझ में आए तो यस सर ओके सर करते रहिए, जैसे मुझे लगे कि आप पढ़ रहे हैं। अब देखो सिंपल सा चीज़ है, अगर इस मेथड से निकालते हो तो दस हजार का दस परसेंट निकालोगे तो आपका एक हजार आएगा। अब इसी से दस हजार का दस परसेंट निकालोगे तो एक हजार आएगा, और उसके बाद अगर इस एक हजार का दस परसेंट निकालोगे सौ, तो दो साल का compound interest ये लाइन मेथड से भी कितना निकल के आ जाएगा, इक्कीस सौ आ जाएगा। क्लियर है ना? अगर ये इक्कीस सौ आपका निकल के आया, दो साल का निकल के आया, ओके, तो ये आपका हो जाएगा इक्कीस सौ हो जाएगा। जरूरत पड़ेगी तो आपको और सारे मेथड भी बताऊंगा सीआई निकालने के लिए, लेकिन फिलहाल यही से भी काम चलाते हैं क्योंकि इतने ही आपको समझ में। अब अगर आपके पास यही क्वेश्चन है, ये आपका दो साल निकालने का, ये आपका लाइन मेथड हो गया, ये आपका कोडेड मेथड हो गया। क्वेश्चन का थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज करते हैं, और थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज करने के लिए सिंपल सा एक इसी पार्ट में अगर डेढ़ साल का निकालना है, प्रिंसिपल आपके पास कितना हो जाए, प्रिंसिपल आपके पास कितना हो जाए, दस हजार हो जाए, रेट आपके पास कितना हो जाए, दस परसेंट हो जाए और time one right one by two years हो जाए और आपको सी आई निकालना है। देखिए इस मेथड में आपका कोडेड मेथड नहीं लगेगा, केवल और केवल लाइन मेथड लगेगा और एक अभी जो हमने फॉर्मूला बताया था आप उससे निकाल सकते हो। ठीक है, तो अगर आप कोडेड मेथड नहीं लगाते हैं तो लाइन मेथड में प्रिंसिपल आपका दस हजार है तो आपने प्रिंसिपल दस हजार लिखा। डेढ़ साल में एक साल कंप्लीट होता है तो आप सिंपल सा चीज दो साल का निकालो तो आपका दस हजार का दस परसेंट एक हजार आएगा, ये दस हजार का दस परसेंट आपका एक हजार आएगा और एक हजार का दस परसेंट आपका सौ आया। ये दो साल का निकल के आया, लेकिन डेढ़ साल का चाहिए तो आप दूसरे साल को वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये हो गया पाँच सौ और ये हो गया आपका पचास, तो दो साल का सॉरी डेढ़ साल का आपका पंद्रह सौ पचास आपका सी आई निकलेगा। ठीक, अगर आप बेसिक तरीके से निकालना चाहते हो तो आप सिंपल सा चीज बेसिक तरीके के लिए ये वाला फॉर्मूला लगाओगे, A equal to P bracket में one plus R by hundred की whole power X, next bracket में one plus R by hundred into Y by Z. इसको जब निकालोगे तो अमाउंट निकल के आएगा, लेकिन compound interest निकालना है तो अमाउंट माइनस प्रिंसिपल कर दोगे और आपका पंद्रह सौ पचासी आंसर आएगा। अब रही बात x के प्लेस पर आप क्या रखोगे वन, y by Z के प्लेस पर रखोगे वन बाई टू, सॉल्व करने पर अमाउंट आएगा, अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर दोगे और आपको पंद्रह सौ पचास आ जाएगा। सर प्लीज थोड़ा जूम कर दीजिएगा। ये हो गया आपका डेढ़ साल। अब चलते हैं दो साल के बाद डेढ़ साल, उसके बाद चलते हैं तीन साल। अगर आपको तीन साल का निकालना है, फिर से वही क्वेश्चन अगर हमने लिया, प्रिंसिपल आपके पास दस हजार है, प्रिंसिपल कितना लिया हमने दस हजार लिया, रेट हमने कितना लिया दस परसेंट और टाइम इस बार हमने लिया थ्री इयर्स। और अगर आपको थ्री इयर्स का निकालना है सी आई, तो देखिए तीन साल का जो सी आई होगा तो सिंपल सा चीज आपके लिए, इसके लिए कोड आपका बनेगा। सर ट्री मेथड से बताओ, जो आपका लाइन मेथड होता है वही आपका ट्री मेथड होता है। इसको लगाने के लिए ट्री बना लो, ट्री बन जाता है, उसमें कोई दिक्कत थोड़ो। आप इस तरीके से बना के एक साल का, दो साल का और तीन साल का बना लेते हैं, वो आपका ट्री मेथड हो जाता है। कुछ लोग लाइन पे बताते हैं, कुछ लोग ट्री पे बताते हैं, उससे कोई अंतर नहीं पड़ता है। सर ट्री मेथड से बताओ अभिनव शर्मा जी, वो ट्री मेथड का हो या लाइन, यहाँ पे आप मेन प्रिंसिपल लिख लेते हैं, उसके बाद पहले साल यहाँ निकालते हैं, उसके बाद ट्री बना बना के निकाल लेते हैं, वो एक ही चीज़ होती है। खाली ट्री मेथड का हो, अगर ट्री मेथड का है तो अभी दूसरा मेथड, कोई भी नाम अपने आप से बना लो, कोई ऐसा नहीं, आपका मेन चीज़ होता है आंसर निकल के आए।
देखिए एग्जाम में मुश्किल से तीन चार साल का आता है, इससे ज़्यादा नहीं आता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर अगर आपका तीन साल का सीआई निकालना है तो तीन साल का कोड होता है थ्री थ्री वन होता है कोड, क्या होता है? थ्री थ्री वन। अब रही बात प्रिंसिपल दस हजार है, रेट दस परसेंट, दस परसेंट का मतलब वन बाई टेन हुआ, तो दस हजार का वन बाई टेन निकालोगे तो आपके पास वन थाउजेंड आया। अगर उसके बाद निकालोगे one by ten, one thousand का तो सौ आ जाएगा, सौ का वन बाई टेन निकालोगे तो कितना आ जाएगा? टेन, इसलिए आपका हो जाएगा आंसर तीन हजार तीन सौ दस। ट्री मेथड, लाइन मेथड से भी आप निकाल सकते हो, ऑफकोर्स निकालिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हम आपको दो साल का कोड होता है टू वन, तीन साल का कोड होता है थ्री थ्री वन, चार साल का कोड होता है फोर सिक्स फोर वन होता है और पाँच साल का five ten ten five one होता है। तो इन सिंपल सा इन कोडेड मेथड्स का यूज करके भी आप निकाल सकते हो। ओके, अगर आपसे कभी भी मिक्स फ्रैक्शन का पूछता है तो आप अगर ढाई साल का पूछता है तो तीन साल का निकालिए, और तीन साल निकालने के बाद ढाई साल निकालना है अगर तो सिंपल सा तीसरे साल में वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो आपका ढाई साल निकल आएगा किससे? लाइन मेथड से। मे भी आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर आपको इसमें कोई दिक्कत है तो आगे बताइए, इसी से रिलेटेड और भी हम क्वेश्चंस आपको करा देते हैं जैसे आपका हो जाए। देखिए जैसे एक छोटा सा क्वेश्चन आपको अनुराधा जी करें, लाइन से बता दीजिए। देखिए लाइन से अगर बताना है तो सिंपल, ये दस हजार लिखा, ओके, पहला साल, फिर दूसरा साल हो गया, फिर आपका तीसरा साल हो गया। दस हजार का दस परसेंट निकालोगे एक हजार, इस एक बॉक्स का डबल करोगे, एक का दुगना दो गुना हो जाएगा, दो का दो का दो गुना कितना हो जाएगा, चार बॉक्स बन जाएंगे। देखने में जरूर ये बड़ा लगता है लेकिन आसान होता है। दस हजार का दस परसेंट एक हजार, एक हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा सौ। अब इस पहले दस हजार का दस परसेंट एक हजार, अब आपके पास दो एक हजार हैं तो पहले वाले एक हजार का सौ, दूसरे वाले एक हजार, इस सौ का दस परसेंट दस, इसको ऐड करोगे तीन हजार, ये तीन सौ, ये दस हो जाएगा, तो आपका सिंपल सा चीज तीन हजार तीन सौ दस आ जाएगा। अब चाहो तो इसका ट्री बना लो, पेड़ बना लो, जो भी चाहो वो बना सकते हो। ओके, तो आपका कितना हो जाएगा तीन हजार तीन सौ दस हो जाएगा। हाँ, कोडेड से इजी होता है, बट रीजन क्या, ये आपको हम आपको इसलिए बता रहे हैं, जैसे अगर इसी में बोलता ढाई साल का निकालू, क्या बोलता ढाई साल का, तो ढाई साल निकालने के लिए आप दो साल को छोड़ के तीसरे साल को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करते हैं। Two right one by four year का पूछता है, सवा दो साल का पूछता तो दो साल को छोड़ के तीसरे को वन बाई फोर से मल्टीप्लाई कर देते। इसलिए हम आपको ये मेथड बता रहे हैं कि बाय डिफॉल्ट अगर मिक्स फ्रैक्शन ईयर में आपसे पूछे तो आप लाइन के थ्रू भी आप आंसर निकाल सकते हो। ओके, अनुराधा यादव जी का कहना है सर क्लियर सर है। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन लिखते हैं।
कोडेड आपका दो साल का टू वन होता है, तीन साल का थ्री थ्री वन होता है, चार साल का फोर सिक्स फोर वन होता है और पाँच साल का five ten ten five one होता है। अभिनव शर्मा जी देखिए, अभी एक हमने आपको फॉर्मूला नोट कराया था कि दो साल का सीआई और दो साल के एसआई के बीच में अगर डिफरेंस निकालना हो तो difference equal to principal into R by hundred की होल पावर टू होता है। इसी से रिलेटेड अगर एक क्वेश्चन हम बनाना चाहें तो अगर हमने कहा कि सपोज that हमारे पास प्रिंसिपल पचास हजार है, प्रिंसिपल कितना है, पचास हजार है, और आपके पास टाइम आपका दिया गया है, सॉरी सीआई और एसआई का जो डिफरेंस है वो दो साल का, वो कितना है आपके पास सात सौ बीस रुपये है, टाइम दो साल के अकॉर्डिंग, मतलब दो साल में ये जो टाइम है, इस टाइम में दो साल के सीआई और एसआई का जो डिफरेंस है, दो साल के टू इयर्स के टू इयर्स के एसआई और सीआई का जो डिफरेंस है वो 720 है। प्रिंसिपल आपके पास कितना है, दस हजार दिया गया है, और तो आपको बताना है कि रेट कितनी होगी। मतलब कह सकते हैं कि दो साल के सीआई और एसआई का डिफरेंस अगर आपके पास सात सौ बीस रुपये है, प्रिंसिपल आपके पास पचास पचास हजार है, तो बताओ रेट कितनी होगी। अब देखो, जैसे अभी हमने बताया था कि अगर आपका दो साल के सीआई और एसआई का अगर डिफरेंस दिया गया है तो रेट निकालने के लिए आपका जो फॉर्मूला होता है R equal to root D by P into hundred हो जाएगा। डिफरेंस आपके पास कितना है, सात सौ बीस है, प्रिंसिपल आपके पास कितना है, पचास हजार है, और इस अंडर रूट को हंड्रेड को अंडर रूट के अंदर लाएँगे तो ये दो बार हो जाएगा, सौ इंटू सौ हो जाएगा। अगर दो बार ये सौ सौ हो गया तो उसके बाद अंडर रूट तो आपका लगा ही लगा है, पचास हजार में एक दो तीन चार जीरो है तो ये दोनों चार जीरो कैंसिल हो जाएँगे। पाँच से कैंसिल करेंगे, पाँच एक पाँच दो सात, पाँच चक्कू बीस, पाँच चक्कू बीस, तो रेट आपके पास कितना आ जाएगा, बारह परसेंट आ जाएगा। रेट आपकी जो वैल्यू निकल के आएगी, रेट की कितनी निकल के आ जाएगी, बारह परसेंट आ जाएगी। ओके, ये आपको समझ में आया होगा। चलिए इन्हीं से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये हम क्वेश्चन ही आपको ओरल फ्रेम करके बता रहे थे, जैसे आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। ओके, रेट आपका 12%। सभी को समझ में आया जितने भी पॉइंट हमने आपको बताए, अगर समझ में आए तो please reply yes sir okay sir करिएगा। तो मैं चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। रेट आपकी 12% सभी की निकल चुकी है। चलिए पहला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर है, इसको सॉल्व करिए और देखिए क्या निकल के आता है आंसर। चार साल का भी निकाल सकते हैं लाइन से, पाँच साल का भी निकाल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, आप निकालोगे थोड़े बॉक्स बस ज़्यादा बनेंगे। चार साल में आठ बनेंगे, आठ साल सॉरी पाँच साल में उसका जस्ट डबल कर दोगे सोलह बन जाएँगे। अब देखो सिंपल सा चीज़ है, जैसे क्वेश्चन आपके पास कह रहा है what will be the compound interest on 15,000 after two years at 20% per annum। अगर 20% एक साल में ब्याज आपका लगता है, क्या लगता है, 20% एक साल में ब्याज लगता है, तो अगर आप सिंपल सा चीज इसको अगर 20%, एक आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा कंबाइंड पढ़ने नेट परसेंटेज पढ़े, तो इसके लिए दो साल के लिए अगर कभी भी हो तो two R equal to R plus R square by hundred percent. दो साल के सी आई का अगर कभी भी आपके पास परसेंटेज दिया गया है तो उन दोनों को अगर मर्ज करके आपका परसेंटेज निकालना है तो आप डायरेक्ट लगा सकते हो two R plus R square by hundred. तो यहाँ पर आर की वैल्यू कितनी, बीस है, तो बीस का डबल कितना हो गया चालीस, और बीस का स्क्वायर चार सौ डिवाइड बाई कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो सिंपल सा चीज ये आपका दो साल का सी आई परसेंटेज कितना हो गया, चवालीस परसेंट। मतलब दो साल में उसे चवालीस परसेंट क्या मिलेगा, ब्याज मिलेगा। अगर चवालीस परसेंट ब्याज मिलेगा तो पंद्रह हजार रुपये का आप फोर्टी फोर परसेंट निकाल दीजिए। दो जीरो आपके ये कैंसिल हो गए, जीरो आपका आएगा, पंद्रह चक्कू साठ हो गया और पंद्रह चक्कू साठ और छः छाछठ हो जाएगा, इसलिए आंसर सिक्सटी सिक्स हंड्रेड आ जाएगा।
और दो साल का आप कोड भी लगा सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं, दो साल का कोड आपका टू वन लगा सकते हो। बीस परसेंट का मतलब एक बटे पाँच, अगर आप कोड मेथड लगाते हो तो कोड से भी आप आंसर निकाल सकते हो। बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे पाँच होता है, तो अगर पंद्रह हज़ार ये कोड लिखा, पंद्रह हज़ार का एक बटे पाँच निकालो, एक बटे पाँच निकालोगे तो आपका ये तीन हज़ार आएगा, पाँच तीन पंद्रह। अब इसी का अगर आप निकालोगे एक बटे तीन हज़ार का एक बटा पाँच निकालोगे तो छः सौ आ जाएगा। सॉल्व कर देंगे ये छः हज़ार और ये कितना हो जाएगा छः सौ, और इससे भी आपका आंसर छः हज़ार छः सौ आएगा। अगर कोडेड से किया है, अगर कोई भी मेथड आप यूज करना चाहो निकाल सकते हो। अगर आपको लाइन ग्राफ करना चाहते हो तो आप लाइन ग्राफ से भी करोगे और आंसर आपका आएगा। ठीक है, मे बी आपको ये समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऑफ कोर्स समझ में आएगा हंड्रेड परसेंट। देखो चालीस प्लस चार का मतलब होता है, एक फॉर्मूला होता है two R plus R square by hundred, उससे लगाएंगे। आर की वैल्यू अगर आपके पास बीस है तो बीस दूना चालीस और बीस का स्क्वायर चार सौ को चार से डिवाइड करेंगे चार, इसलिए चालीस प्लस चार कितना हो जाएगा आपका चवालीस परसेंट हो जाएगा। तो चवालीस परसेंट की जो वैल्यू है आपके पास पंद्रह हज़ार हो जाएगी। तो आप सिंपल सा चीज़ है, चवा सॉरी चवालीस परसेंट आपका सी आई होगा दो साल का, तो पंद्रह हज़ार का फोर्टी फोर परसेंट आप निकालोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे आपका सिक्सटी सिक्स हंड्रेड आया। और ऑप्शन में आप देख रहे होगे सिक्सटी सिक्स हंड्रेड कहीं दिख रहा होगा तो छाछठ सौ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, कोई और मेथड भी चाहते हो तो वो भी बता दें, लेकिन फिलहाल ठीक है, आगे देखते हैं, कोई दिक्कत आएगी तो ऑफकोर्स आपको बता देंगे। सिक्सटी सिक्स हंड्रेड आपका आंसर आएगा, छाछठ सौ। चलिए अगला क्वेश्चन दिए, निकाल के बताइए क्या आंसर आएगा।
क्वेश्चन कह रहा है what is the compound interest on rupee, what is the compound interest 16,020% per month for 9 months compound quarterly. देखिए क्वेश्चन कह रहा है सोलह हजार रुपये पर 20% वार्षिक दर की वजह से 9 महीने का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। मतलब सिंपल सा चीज, 9 महीने का आपको चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, लेकिन ब्याज कैसा हो आपके पास, तिमाही हो। अगर तिमाही होगा तो सिंपल सा चीज, एक साल में कितनी तिमाही होती, 4, मतलब रेट को आप 4 से डिवाइड करोगे तो टाइम को क्या करोगे, 4 से मल्टीप्लाई करोगे। तो अगर रेट आपके पास 20% है और आपको क्वार्टरली निकालना है तो 20% का आप 4 से डिवाइड करोगे तो मतलब रेट हो गई 5%। लेकिन अगर 4 से आपने डिवाइड किया तो टाइम को 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो 36 मंथ आएगा, और 36 मंथ का मतलब होता है 3 इयर्स। मतलब सिंपल सा चीज़ है, आप 3 साल के लिए जो कोड यूज करोगे उससे आपका आंसर आ जाएगा। अब आप 3 साल के कोड यूज कर लीजिए, 3, 3 और 1 कोड आप लगा दीजिए। रेट आपके पास 5% है, 5% का मतलब आपको होता है कि वन बाई ट्वेंटी निकालना है। तो अगर सोलह हज़ार का वन बाई ट्वेंटी निकालोगे तो सिंपल सा चीज दो अट्ठी सोलह, मतलब कितना आपके पास आ जाएगा, दो, अ, सोलह हज़ार का अगर निकालोगे तो एक जीरो तो कट जाएगा, तो सिंपल सा चीज आपके पास सोलह सौ आठ सौ आ जाएगा। 800 का अगर 120 निकालोगे तो एक जीरो कट गया, मतलब सिंपल सा चीज आपके पास 40 आ जाएगा। 40 का 120 निकालो, वन बाई ट्वेंटी निकालोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, 2, तो 2400 हो गया ये, और 120 ये हो गया, तो ये हो गया आपका 2400, ये हो गया आपका 120 और ये हो गया 2, 2522 आपके पास आपका निकल रहा है और आपको 2522 ऑप्शन में नजर आ रहा होगा। ठीक है, 2522 आपका करेक्ट आंसर होगा, 2522, और 2522 हमारा करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो 4 होगा। सभी को समझ में आया? ओके प्लीज चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगर समझ में आया तो रिप्लाई जरूर करें, यस सर, ओके सर, जो भी करना चाहते हैं। उसके बाद मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूं। One minute please.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप ट्राई करिए। क्वेश्चन करा if a sum becomes twice in six year with compound है, कोई धन जो हो जाता है वो छह वर्षों में चक्रवृद्धि ब्याज से क्या हो जाता है, दुगना हो जाता है। क्या हो जाता है, दुगना हो जाता है, तो कितने वर्षों में यह आठ गुना हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है if a sum becomes twice in six year. देखिए इसका बहुत ही सिंपल पॉइंट होता है, यहाँ पर आपने लिख दिया मनी और उसके बाद क्या लिख दिया आपने टाइम्स, तो कितना हो रहा है, छह साल में मनी क्या हो रही है आपकी ट्वाइस, तो मनी हो गई ट्वाइस। अब कितनी हो जाए एट टाइम्स, तो दो का मतलब तीन होगा। इस पावर को इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं और डायरेक्ट आंसर आपका आ जाता है एटीन ईयर्स आ जाएगा, मतलब करेक्ट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा अट्ठारह साल। ओके, अगर मान लीजिए ये ना समझ में आए तो आप ये फॉर्मूला भी लगा सकते हो, N two equal to N one की whole power T two by T one होता है। एन टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, N two equal to N one की whole power T two by T one हो जाएगा। एन टू मतलब क्या होता है आपके टाइम्स, टी वन और टी टू क्या होते हैं टाइम्स। पहले जो मनी थी वो कितनी थी आपकी, सिंपल सा जी दुगनी, तो दो हो गई। कितने साल में हुई थी आपकी, छह साल में। अब कितने साल में आठ गुनी होगी, मतलब दो की पावर तीन। कंपेयर करेंगे T two by six equal to हो जाएगा थ्री, तो टी टू इक्वल टू हो जाएगा अट्ठारह, इसलिए करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा एट्टीन ईयर्स हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से भी लगा सकते हो और दोनों मेथड का आप यूज कर सकते हो। हमने कहा if a sum becomes twice in a six year with compound interest, मतलब छह साल में अगर कोई मन, मनी ट्वाइस हो जाती है तो सिंपल सा चीज एट टाइम्स होने के लिए कितना समय लगेगा, तो सिक्स थ्री जा कितना हो जाएगा एट्टीन, मतलब आंसर कितना आ जाएगा अट्ठारह साल आ जाएगा। ओके, इस क्वेश्चन के बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। मे बी आपको समझ में आया होगा और समझ में आया तो रिप्लाई बराबर करते जाएँगे जैसे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते जाएँ तुरंत। चलिए ये क्वेश्चन हो गया, इसका आंसर आपका 18 साल आया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, इसको ट्राई करिए, बहुत ही सिंपल है।
ओके, देखिए सिंपल सा चीज कह रहा है आपके पास कितना है, तीस हजार रुपये इन्वेस्ट किया अट्ठारह महीने के लिए, लेकिन देखो इसमें हाफ ईयरली बोला, हमने हाफ ईयरली बोला तो सिंपल सा चीज रेट को आधा कर दो, तो मतलब रेट हमारे पास कितनी हो गई दस परसेंट, अट्ठारह मंथ का मतलब छत्तीस महीने, तो सिंपल सा चीज आपके पास टाइम कितना हो गया थ्री इयर्स हो गया, और टाइम जैसे आपके थ्री इयर्स हो गया तुरंत आप कोड लगा दीजिए थ्री थ्री वन, आप थ्री थ्री वन आप तुरंत कोड लगा दीजिए। तो अगर आपके पास दस परसेंट दिया गया, दस परसेंट का मतलब वन बाई टेन होता है, तो मतलब तीस हज़ार का एक जीरो कटेगा, मतलब सिंपल सा चीज़ आपके पास तीन हज़ार आ जाएगा। अब तीन हज़ार का वन बाई टेन निकालेंगे तो एक जीरो फिर कट जाएगा, तीन सौ आ जाएगा, और तीन सौ का वन बाई टेन निकालेंगे तो फिर से तीस आ जाएगा, ये हो जाएगा नौ हज़ार नौ सौ तीस, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा नौ हज़ार नौ सौ तीस हो जाएगा, डबल नाइन थ्री जीरो, मतलब नौ हज़ार नौ सौ तीस रुपये आपका आंसर आएगा। मतलब कितना ब्याज देना होगा, नौ हज़ार नौ सौ तीस रुपये आपका देना होगा, इसलिए करेक्ट आंसर होगा नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड थर्टी होगा। ओके, सभी का आंसर आया, सभी को समझ में आया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे है।
क्वेश्चन कह रहा है तीन वर्ष के लिए सीआई और एसआई का जो डिफरेंस है टेन परसेंट की रेट से आपका नाइन थर्टी है, तो आपको सम बताना है कितना होगा। क्वेश्चन कह रहा है if the difference between the SI and CI interest at ten percent per annum is three years is rupee nine thirty, then find the sum. अभी हमने आपको एक फॉर्मूला बताया, तो आप कुछ भी बिना सोचे फॉर्मूला भी लगा सकते हैं या परसेंटेज से भी लगा सकते हैं। तो आपके लिए एक फॉर्मूला पढ़ा था, difference equal to principal into R by hundred की whole power two into R by hundred plus three. अब देखिए यहाँ पर प्रिंसिपल आपके पास निकालना है, डिफरेंस कितना है नौ सौ तीस हो गया। रेट की अगर बात करें, रेट आपके पास कितना है दस परसेंट, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा दस बाई सौ, मतलब वन बाई टेन होगा, तो वन बाई टेन का मतलब वन बाई हंड्रेड हो गया। यहाँ पर वन बाई टेन मतलब कितना हो जाएगा थर्टी, तो वन बाई टेन हो जाएगा। सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए सिंपल सा चीज थर्टी वन थ्री सा मतलब थर्टी हो जाएगा, तो प्रिंसिपल थर्टी एक जीरो और दो जीरो और मतलब कितना आ जाएगा तीस हजार हो जाएगा। इसलिए करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा थर्ड हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन भी कैलकुलेशंस थोड़ी इसमें ट्रिपिकल होती हैं, तो कैलकुलेशंस के लिए आप सिंपल सा चीज़ सिंप्लीफिकेशन पे ध्यान दें। मैं आपको पूरा मेथड इसलिए बता रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चंस को लगाना है, इसलिए इसका भी आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना आ जाएगा थर्टी थाउजेंड आ जाएगा, मतलब तीस हजार आएगा।
ओके, चलिए हो गया ना, सभी का आंसर थर्टी थाउजेंड आ रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। तीस हजार आंसर सभी का आया है, करेक्ट आंसर थर्ड होगा थर्टी थाउजेंड, तीस हजार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे है, चलिए सॉल्व करिए और बताइए इसका आंसर क्या आएगा। भावना सिंह सर रेट दूसरी के लिए बताओ। ओके, बिल्कुल सिंपल सा चीज़, रेट दूसरी आपकी आ गई है पाँच परसेंट, ढाई परसेंट, तीन परसेंट, सवा तीन परसेंट, कैलकुलेट भी कैलकुलेट करोगे तब भी आपका आएगा। क्वेश्चन कह रहा है the compound interest on a certain sum of money for two years at five percent per annum is rupee four hundred ten. मतलब सिंपल सा चीज, पाँच परसेंट की रेट से दो साल का जो आपका सीआई दिया गया वो आपके पास कितना है, चार सौ दस है। The simple interest on the same sum at the same rate and for the same time, तो आपको बताना है कि उसी रेट पर उसी टाइम पर एसआई कितना होगा। अच्छा, एक छोटा सा क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा। जैसे मैं अगर आपसे ये बोल दूं कि रेट बदल के, जैसे अगर आपसे ये बोल दिया जाए, अगर इसी से थोड़ा डिफरेंट पार्ट में आ जाते हैं, जैसे मान लीजिए अगर हमने कहा प्रिंसिपल पचास हज़ार है, कितना है प्रिंसिपल पचास हज़ार है, फर्स्ट ईयर की रेट टेन परसेंट है, सेकंड ईयर की रेट इलेवन परसेंट है और थर्ड ईयर की रेट ट्वेल्व परसेंट है, तो तीन साल के बाद सीआई कितना होगा। ठीक है, इसको सॉल्व करके जरा रिप्लाई करिए। जैसे हमने कहा कि अगर आपके पास पचास हज़ार प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल कितना है पचास हज़ार, और first year rate of interest ten percent है, सेकंड ईयर आपके पास इलेवन परसेंट है और थर्ड ईयर आपके पास ट्वेल्व परसेंट है, तो तीन साल के बाद सीआई कितना होगा। टाइम अगर आपके पास इसमें हम इन्वॉल्व करा दें थ्री ईयर्स, तो तीन साल के बाद सीआई कितना होगा। चलिए बताइए।
इसमें हमने तीनों साल के लिए रेट बदल दी कि पहले साल के रेट दस परसेंट है, दूसरे साल के लिए ग्यारह और तीसरे साल के लिए बारह परसेंट है। तो सॉल्व करके बताएँ कितना आएगा। अनुराधा जी जरा ध्यान से लगाइएगा, सत्रह सौ छिहत्तर नहीं आएगा। अब देखो, हाँ अब गई, अभी भी अठारह हज़ार तीन सौ छिहत्तर आएगा। कैसे आएगा इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। जैसे अगर आपके पास प्रिंसिपल पचास हज़ार है, प्रिंसिपल कितना है पचास हज़ार, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर। अगर पचास हज़ार का पहले साल दस परसेंट निकालोगे तो कितना आएगा पाँच हज़ार। अब अगले साल इन दोनों पर आपको ग्यारह परसेंट देना पड़ेगा तो इसका पाँच पाँच सौ आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा पाँच सौ पचास आ जाएगा। फिर इसका अगर निकालोगे तो बारह परसेंट आपका छः हज़ार आएगा। फिर ये कितना आ जाएगा पाँच हज़ार का छः सौ आ जाएगा। फिर पाँच सौ पचास का अगर बारह परसेंट निकालोगे तो छः सौ साठ आ जाएगा और ये छाछठ आ जाएगा। इन सबको जोड़ दोगे तो आपका नहीं ध्यान से समझना। अब जोड़ने के लिए हमने यहाँ साइड में लिख दिया, वैसे ओरली भी जोड़ सकते हैं। पाँच हज़ार हो गया, पाँच हज़ार आपका पाँच सौ हो गया, उसके बाद आपके पास ये छः हज़ार हो गया, उसके बाद ये पाँच सौ पचास हो गया, उसके बाद ये आपके पास छः सौ हो गया, ये हो गया आपका छः सौ साठ हो गया और ये आपका सिक्सटी सिक्स, ये छः हो गया, छः छः बारह और बारह पाँच सत्रह का सात, एक कैरी हो गया, छः छः बारह, बारह पाँच सत्रह, पाँच बाईस का दो और एक कैरी हो गया तीन, मतलब यहाँ पर कितना आ जाएगा थर्टी थ्री, सॉरी तेईस हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह और पाँच सोलह दो अठारह, तो आपके पास अठारह हजार तीन सौ छिहत्तर आएगा आपका तीन साल का सी आई। ओके, फिर से समझ लीजिएगा, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। अगर आपके पास पचास हज़ार था, कितना था पचास हज़ार, पचास हज़ार का कितना निकालना था आपका रेट कितना था पहले साल दस परसेंट, दस परसेंट का मतलब वन बाई टेन, मतलब कितना आ गया पाँच हज़ार। फिर ग्यारह परसेंट निकालना है तो पाँच हज़ार का ग्यारह परसेंट, तो दो जीरो एक कैंसिल हो जाने के बाद दो ही बचते हैं तो ग्यारह पच्चीस पचपन। फिर इसका निकालें ग्यारह परसेंट, ये दो जीरो कैंसिल, ग्यारह पच्चीस पचपन हो जाएगा और एक जीरो आपका सिंपल सा चीज़ पहले से बचा हुआ है तो पाँच सौ पचास। फिर बारह परसेंट निकालेंगे तो दो जीरो ये कैंसिल होंगे और दो जीरो कैंसिल होने के बाद बारह पंचे साठ, दो जीरो बचे तो छः हज़ार हो गया। फिर इसके दो जीरो कैंसिल हो गए, बारह पंचे साठ, एक बचा छः सौ हो गया।
और उसके बाद इसका अगर निकालते हैं पचपन सौ का तो दोनों कैंसिल, बारह पंचे साठ, बारह पंचे साठ और छः छाछठ हो गया, मतलब छः सौ साठ हो गया। फिर 550 का अगर हम 12 परसेंट निकालते हैं तो सिंपल सा चीज़ है, ये एक जीरो कैंसिल होने के पाँच दो दस, पाँच ग्यारह, दो छः बारह, छाछठ आ गया। और इनको सबको हम ऐड कर देंगे तो आपके पास अठारह हज़ार तीन सौ छिहत्तर आ जाएगा। और मेथड आपका ये वाला एक फॉर्मूला भी लगा सकते हो, ए इक्वल टू पी ब्रैकेट में वन प्लस आर वन की whole power T one, one plus R two upon hundred की whole power T two plus one plus R three की होल पावर टी थ्री हो जाएगा, जहां पर टी वन वन होगा, टी टू वन होगा और टी थ्री वन होगा, और R one R two R three की वैल्यू क्रमशः दस ग्यारह बारह होंगी, जिस वजह से आपका करेक्ट आंसर आपको समझ में आया होगा अठारह हज़ार तीन सौ। अच्छा क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा सा कैलकुलेशन ज़रूर है, क्योंकि हमने पहले ही बोला सी आई में कैलकुलेशन होती है, इसलिए आपको समझ में आया होगा कि अठारह हज़ार तीन सौ छिहत्तर कैसे आया। अठारह हज़ार तीन सौ छिहत्तर। अब देखिए ये जो क्वेश्चन आपके पास दिया गया था, इस क्वेश्चन में कह रहा था कि पाँच परसेंट रेट है, कितनी है? पाँच परसेंट। देखिए इसको एक और तरीके से बताते हैं, हर क्वेश्चन का पाँच परसेंट का मतलब वन बाई ट्वेंटी होता है, वन बाई क्या होता है? ट्वेंटी होता है। अगर मैं एज्यूम कर लूँ, ठीक है, अगर मैं एज्यूम कर ली, क्योंकि दो साल है तो बीस का स्क्वायर करके अगर हम प्रिंसिपल सपोज कर लें कि चार सौ है, प्रिंसिपल क्या सपोज कर लें चार सौ है, तो अगर चार सौ है तो चार सौ का पहले का वन बाई ट्वेंटी निकालोगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी, फिर अगले साल निकालोगे ट्वेंटी और ट्वेंटी का वन बाई ट्वेंटी कितना हो जाएगा वन। अब इसने कहा है कि दो साल का जो चक्रवृद्धि ब्याज है, मतलब इस इकतालीस की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके पास चार सौ दस, तो एक की वैल्यू दस हो जाएगी, तो सी एस आई निकालना है तो चालीस की वैल्यू डायरेक्ट आपके पास चार सौ आ जाएगी। ये भी मेथड लगा सकते हो, मे बी आपको समझ में आया होगा, मैं आपको फिर से बताता हूँ, एक बार ध्यान से समझिएगा। कह रहा है कि अगर आपके पास राशि कितनी है, राशि आपके पास कितनी दी गई है, पाँच सॉरी चार सौ दस रुपये आपके पास सी आई दी गई। The compound interest on a certain sum of money for two years is five percent per annum, मतलब सी आई चार सौ दस है, तो हमने पाँच परसेंट का मतलब एक बट्टे ट्वेंटी हो गया, तो यहाँ नीचे आपके पास ट्वेंटी दिया तो ट्वेंटी का स्क्वायर अगर मैं प्रिंसिपल एज्यूम कर लूँ तो कितना आ जाएगा चार सौ। अगर आप चार सौ का सिंपल सा चीज़ वन बाई ट्वेंटी निकालोगे तो बीस आएगा, फिर अगर चार सौ का वन बाई ट्वेंटी निकालोगे बीस आएगा, लेकिन बीस का वन बाई ट्वेंटी निकालोगे तो वन, तो ये पूरा आपका सी आई है, तो इकतालीस की वैल्यू चार सौ दस के बराबर हो जाएगी, तो एक की वैल्यू दस, तो चालीस की वैल्यू कितनी हो जाएगी चार सौ। मतलब सिंपल सा चीज़ आपका जो होगा उसी समान बयान पर जो होगा वो कितना हो जाएगा चार सौ रुपये हो जाएगा। कितने लोगों को समझ में आया कि चार सौ कैसे आया ये इस मेथड से?
ओके, वेरी गुड सर, मैंने ऐसे ही किया था। 400 आंसर आना चाहिए, मेथड आप कोई भी लगाएँ। ओके, अगर क्लियर है तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सभी का आंसर 400 आ रहा है, इसलिए करेक्ट आंसर की तरफ जो हम टिक कर देंगे वो कितना हो जाएगा, 400 हो जाएगा। करेक्ट आंसर आपका क्या आ जाएगा, फर्स्ट। क्लियर है सर, 400 आ रहा है सभी का, समझ गए, 400। फर्स्ट ऑप्शन आपका होगा 400। इस क्वेश्चन को आप नोट कर लीजिए, ठीक है, और क्वेश्चन को आप लगाइएगा। हेलो, देखो क्वेश्चन, ये आप क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नेक्स्ट क्लास में आपसे इस क्वेश्चन का हम आंसर पूछेंगे। और सीआई के आप क्वेश्चन लगाइए, प्री बेस में क्वेश्चंस के लिए आपके पास एटलीस्ट सिंपल सा चीज तीस, एटलीस्ट कम से कम 27 से 30 सेकंड होता है, तो आप इन 27 से 30 सेकंड में इस लेवल के क्वेश्चंस आप लगाओगे तो ऑफकोर्स आपके परसेंटेज मेथड से, रेशियो मेथड से और आपको मैंने जो फॉर्मूले बताए उनसे लग जाएँगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, नेक्स्ट क्लास में जो हमारी होगी उसमें आपको इस क्वेश्चन का जवाब देना होगा, ठीक है। आज की क्लास समझ में आई होगी, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।